Hello friends, welcome to my channel P I S N S. आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और बताइए कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। इस कोविड के दौर में अपनी और अपनी फैमिली की पूरी तरह से देखभाल कर रहे होंगे। तो चलिए आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है ये, और इसका टॉपिक है स्लिप डिस्क। देखिए आज मैं आपको स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम के बारे में बता रही हूँ कि देखिए पहले तो देखिए इन चीज़ों का रीज़न क्या है, कारणों पर ध्यान दीजिए, किस वजह से स्लिप डिस्क हो गई है आपको, उसके कारण पर ध्यान दीजिए ताकि ये प्रॉब्लम और ना बढ़ जाए आप लोगों की। दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि स्लिप डिस्क कई बार मोटापे की वजह से भी हो जाती है, और आजकल बाहर का खाना इतना ज़्यादा हो चुका है कि मोटापा तो आना ही आना है। तो इसलिए कोशिश कीजिए कि हफ्ते में एक ही बार बाहर का खाना खाएं, डेली बाहर का खाना खाने की कोशिश ना करें, नहीं तो आपकी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि स्लिप डिस्क जो है वो आप सभी को पता है कि उसमें नसें ब्लॉक हो जाती हैं और किसी भी नस को खोलने के लिए उस पर प्रेशर दिया जाता है। अब सिकाई और मालिश, इससे बेहतर जो ट्रीटमेंट है वो नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि पहले हम सिकाई करते हैं और बाद में मालिश करते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सिकाई करने से जो नसें दब गई हैं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाती हैं, ठीक है। और उसके बाद जब हम मालिश करते हैं तो उनमें ऑयल से उनकी मसाज करते हैं तो वो ऑयल उन नसों में पहुंचता है, जिसकी वजह से जो दबी हुई नसें हैं उनमें आराम मिलता है और स्लिप डिस्क की वजह से जो दर्द हो रहा है वो ठीक हो जाता है। अब वो सिकाई और मालिश बिल्कुल ही अलग तरीके की है। उम्मीद करती हूँ कि इस सिकाई और मालिश को पूरा देखेंगे आप लोग, ताकि कुछ भी चीज़ बीच में छूटे ना। और अगर इससे थोड़ा सा भी आप लोगों को फ़ायदा होता है तो उनके साथ शेयर ज़रूर करना जो इस प्रॉब्लम से परेशान है। और मेरी वीडियो को लाइक तो आप कर ही देंगे, मुझे पता है। तो चलिए बताती हूँ आपको कि स्लिप डिस्क में या साइटिका की परेशानी में या फिर नॉर्मल अगर आपको कमर दर्द है तब आप सिकाई और मालिश के जरिए उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। सिकाई करने के लिए हम पहले एक पतीले में पानी ले लेंगे और पानी आधे पतीले से ज़्यादा होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे कि एक आलू लेंगे, आलू मीडियम साइज़ का होना चाहिए और आलू को अच्छे से धो लें। अब हम क्या करेंगे कि इस आलू के चार पीस कर लेंगे और चार पीस करने के बाद इसको पानी में डाल देंगे। इस सिकाई के पानी में हमने आलू इसलिए डाले हैं क्योंकि आलू में ऐसे यौगिक पाए जाते हैं जो कि हमारे दर्द को खींच लेता है। यानी कि जब हम आलू डाल करके पानी को बॉईल करते हैं तो उसमें ऐसे तत्व आ जाते हैं जिससे सिकाई हम करते हैं तो दर्द में आराम आने लगता है। अब हम इसे ढककर पकाएंगे करीब करीब तीन से चार मिनट के लिए। ढककर हम इसलिए उबालेंगे इस पानी को ताकि जो आलू के गुण हैं वो इस पानी में आ जाएं। तीन से चार मिनट बाद हम लोग अब चेक करेंगे कि पानी गर्म हुआ या नहीं हुआ। देखिए पानी में से स्टीम आ रही है और ये आलू भी पक गए हैं। अब इन आलूओं को हम लोग चेक करेंगे कि ये पूरी तरह से गले हैं या नहीं गले हैं, लेकिन सिर्फ तीन से चार मिनट तक ही पकाने हैं। बाद में आप इन आलूओं का कुछ भी कर सकते हैं। तो अब आप क्या करेंगे कि इन आलूओं को पानी में से निकाल देंगे और इस पानी को आप इस्तेमाल करेंगे। और वो कैसे इस्तेमाल करेंगे चलिए देख। ये हमारा पानी सिकाई के लिए तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक टावल लेंगे और टावल भी पतला नहीं लेना है। देखिए ये मोटा टावल और थोड़ा सा बड़ा लेना है, ठीक है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इतना फोल्ड करना है। देखिए इसको एक बार हमने ऐसे फोल्ड किया और एक बार हमने इसको ऐसे फोल्ड किया, ये हमने फोल्ड कर लिया। जो ये आलू का पानी है इसमें डिप करेंगे ऐसे और फिर उसके बाद इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे ऐसे करके और इसको निचोड़ लेंगे। ये देखिए इसमें पानी नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी, इतना निचोड़ना है इसको, ठीक है। देखिए ये अच्छे से मैंने निचोड़ दिया है इसको।
जो आपको स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम होती है वो मोस्टली लोअर बैक में होती है, तो इसलिए हम लोअर बैक की ही सिकाई करेंगे। अब वो सिकाई हम कैसे करेंगे वो देखिए, इस टावल को लेंगे और इस टावल के जो हमने चार फोल्ड किए हैं उसको लोअर बैक पर ऐसे रख देंगे
और हल्के हल्के हाथों से इसे प्रेस करेंगे। और जब तक इसको प्रेस करना है जब तक कि ये ठंडा ना हो जाए। जब ये ठंडा हो जाए तब इस टावल को हटाएंगे, फिर से उसी पानी में डिप करेंगे और निचोड़ने के बाद इसको फिर से अपनी लोअर बैक पर रख देंगे और फिर से प्रेस करेंगे।
यही प्रोसेस आपको तीन बार करनी है, यानी कि तीन बार पहले आपको सिकाई करनी है, उसके बाद आप लोगों को मालिश करनी है। मालिश के लिए मैंने ये जो तेल है वो घर में ही बनाया है। आप कहेंगे तो मैं आपको ये बनाना भी बता दूंगी, नहीं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप देख सकते हैं। अब आप इसकी मालिश कैसे करेंगे वो देखिए। सबसे पहले हम इसको पूरी जो आपकी रीढ़ की हड्डी है उस पर लगा लेंगे, यानी बैक बोन पर इस तेल को लगा लेंगे। तेल को लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे कि दोनों हाथ के अंगूठों को बैक बोन के दोनों साइड में रखनी है, यानी कि बैक बोन जो है वो बीच में आनी चाहिए और अंगूठे दोनों साइड आने चाहिए। और इस तरह से ऊपर की तरफ मालिश करेंगे और ये मालिश आपको बीस बार करनी है गिनकर। आप खुद देखेंगे कि आपको इस मालिश से बहुत आराम आया है। ऐसा आपको दिन में दो बार करना है। पहले सिकाई करनी है जो कि तीन बार करनी है और फिर उसके बाद मालिश करनी है। मालिश आपको बीस बार करनी है। और जो तेल बच गया है उस वाले तेल को आप जो आपके शोल्डर हैं, शोल्डर बोन है, उसमें आप इस तरह से लगाएंगे जैसे शोल्डर्स की शेप आ रही है और जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इससे आपको अगर शोल्डर पेन है तो उसमें भी आप लोगों को आराम आ जाएगा। तो इस तरह से सिर्फ सिकाई और मालिश करके आप लोग अपने स्लिप डिस्क हो, कमर का दर्द हो या साइटिका का दर्द हो, सभी से आसानी से छुटकारा पा सकेंगे।
वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे कर दीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बिल्कुल भी दबाना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।